नमस्कार, मैं हूँ किरण और आप देख रहे हैं Panchayati Times. केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कल यानी कि मंगलवार को जो आम बजट है वो पेश किया है, जिसके बाद से विपक्ष में हंगामा हो गया है। हालाँकि सरकार ने इसको बहुत अच्छा बजट बताया है, आम जनता के लिए बहुत ही अच्छा बजट इसको बताया है। यहाँ तक कि पीएम मोदी ने भी इसे दो के विकसित भारत की एक आधारशिला बताई है। लेकिन वहीं अगर दूसरी तरफ देखें तो विपक्ष जो है वो हंगामे पर उतर आया है। आप देख सकते हैं कि हम अभी संसद के बाहर खड़े हैं, जहाँ पर आज जो कांग्रेस के सांसद हैं राहुल गांधी वो आए हुए हैं और उन्होंने तमाम किसानों को भी यहाँ पर मुलाकात के लिए बुलाया है। और जो किसान प्रतिनिधि मंडल है, अभी तक 12 किसान प्रतिनिधि मंडल यहाँ पर पहुँच चुका है बातचीत करने के लिए। और बजट को लेकर जो है वो विपक्ष में कल से ही बहुत जोरदार वो लोग हंगामा कर रहे हैं। अभी सुबह जब यहाँ पर राहुल गांधी आए थे किसान से, किसानों से मिलने के लिए, तो अभी उनके अंदर मीटिंग चल रही है। और विपक्ष का ये भी कहना है कि अलग अलग प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं। अखिलेश यादव का कहना है कि जो बजट है उसमें यूपी को कुछ नहीं मिला है, यूपी के लिए बजट में कुछ भी नहीं है। बिहार और आंध्र प्रदेश के लिए जो प्रोजेक्ट जो सरकार ने जो दिया है उसको लेकर अखिलेश यादव ने बोला है कि यूपी एकदम खाली हाथ है। और वहीं डिंपल यादव ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। अब देखते हैं, अभी अंदर मीटिंग चल रही है, राहुल गांधी किसानों से मिल रहे हैं। हम इस पर आपको पल पल अपडेट देते रहेंगे।